तो दोस्तों, आज अक्टूबर की 21 तारीख है और आज हम बात करने वाले हैं विंटर की बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट कलंचू या Kalanchoae की। कलंचू एक सकुलेंट वैरायटी का प्लांट होता है और इसकी हाइब्रिड और देसी वैरायटी आती है। इसकी हाइब्रिड वैरायटी के फ्लावर कई रंगों में आते हैं और यह पूरी विंटर आपके गार्डन में फ्लावरिंग करता रहेगा। इसके फ्लावर रंग बिरंगे होते हैं जो देखने में बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। इस समय कलंचू पर बड आना शुरू हो गए हैं और इस प्लांट पर देखिए फ्लावरिंग भी शुरू हो गई है। मेरे अपने पुराने कलंचू प्लांट पर अभी बड आना शुरू हुए हैं और ये मैं नर्सरी से दो प्लांट लेकर आया हूँ जिसमें फ्लावरिंग होना शुरू हो गई है। कलंचू एक कॉस्टली प्लांट है। नर्सरी पर यह प्लांट लगभग 200-300 तक आपको मिल जाएगा। आज मैं बात करने वाला हूँ कलंचू की एक कॉमन प्रॉब्लम जब इसे हम नर्सरी से लेकर आते हैं। जब हम प्लांट को नर्सरी से लेकर आते हैं तो हमारा प्लांट या तो कोकोपीट में लगा रहता है, अधिकतर तो कोकोपीट में ही लगा हुआ हमें प्लांट मिल जाता है। लेकिन इस बार मैं जो प्लांट ये लेके आया हूँ इसमें आप देखिए कोकोपीट के साथ इसमें लाल मिट्टी मिली हुई है। लाल मिट्टी तो पोषक तत्वों से भरपूर होती है और प्लांट इसमें फ्लावरिंग भी अच्छा करता है। लेकिन आप देखिए ये प्लांट की मिट्टी कितनी हार्ड हो गई है। तो इस तरह से इसकी मिट्टी अगर पानी से ना मिले तो हार्ड हो जाती है, जिससे प्लांट की रूट ड्राई होने लगती है और बाद में हमारा प्लांट भी ड्राई हो जाता है। इस समय तो विंटर में इसकी फ्लावरिंग समय चलेगा तो हम इसकी केयरिंग तो इस पॉट में इसकी करते रहेंगे और प्लांट आपके पास सर्वाइव भी रहेगा। लेकिन विंटर के बाद जब गर्मियाँ शुरू होंगी तो इस प्लांट में हम इतनी केयरिंग नहीं कर पाएंगे और यह प्लांट धीरे-धीरे ड्राई हो जाएगा। तो हमें सबसे पहले ये काम करना है कि इस हार्ड मिट्टी को हटा करके प्लांट को रिपॉट कर लेना है। तो आइए प्लांट को पॉट से निकालते हैं। ये देखिए मैंने प्लांट को पॉट से निकाल लिया है और ये मिट्टी मैं रिमूव कर ले रहा हूँ। प्लांट को जब भी पॉट से निकालें एक दिन पहले आप इस पर अच्छी तरह से वाटरिंग कर दें और हल्के हाथों से इस तरह से मिट्टी निकाल दें। अगर मिट्टी नहीं निकल रही है तो आप इसे खींचे ना, बल्कि पानी में इस तरह से भिगो कर थोड़ी देर के लिए रख दें।
ऐसा करने के बाद मिट्टी नीचे की गल जाएगी और इसके बाद आप इसको मिट्टी को धीरे धीरे करके हटा दें। ये देखिए, मिट्टी पानी में रखने के बाद भी रूट को जकड़े हुए है और रूट इसमें टूट भी जा रही है। तो आप ये धीरे हाथों से इसकी पूरी रेड सॉइल को हटा दें। अब देखिए, इसमें पूरी तरह से रेड सॉइल हट चुकी है। अब हमें काम करना है, इस प्लांट के लिए सॉइल तैयार करनी है। तो सॉइल के लिए ये मैंने गार्डन सॉइल लिया है और साथ में ये वर्मी कंपोस्ट है और वर्मी कंपोस्ट के साथ मैं इसमें ये सैंड ऐड करूँगा और थोड़ा सा इसमें फंजीसाइड भी मिलाऊँगा। तो इस तरह से आप इन तीनों को लेकर के सॉइल तैयार कर सकते हैं। आपके पास राइस हस्क हो तो आप राइस हस्क भी मिलाकर सॉइल को तैयार करें। ये मैंने पहले से सॉइल तैयार करके पॉट में भर के रख लिया है। तो आप तीनों को समान अनुपात में लेकर के अपनी सॉइल को तैयार कर लें। अब मैं इसमें एक साथ दो प्लांट को रिपॉट कर दूंगा। ये देखिए, ये मैंने दोनों प्लांट को एक साथ रिपॉट कर दिया। आपको ध्यान देना होगा कि प्लांट आपका ऊपर रहना चाहिए, बहुत नीचे सॉइल में नहीं रहना चाहिए। तो दोस्तों, रिपॉट करने के बाद आप प्लांट को शेड में रखें और दो तीन दिन के बाद ही इसे सनलाइट में शिफ्ट करें। कलंचू कटिंग से लगने वाला एक बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट है, तो इसकी कटिंग आप इस समय आसानी से ग्रो कर सकते हैं। कलंचू का प्लांट बंच में फ्लावरिंग करता है और एक बार इस पर जब फ्लावर आ जाते हैं तो महीने तक प्लांट पर लगे रहते हैं। तो इस प्लांट को आप इस बार ज़रूर अपने गार्डन में शामिल करें, जिससे यह पूरे विंटर आपके गार्डन में फ्लावरिंग करता रहे। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। तो फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नए पौधे के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।